आप सभी को प्रणाम और बोले विभामे, आप सब का हारदिक स्वागत और अभी नंदन, मैं विभारानी और आज का विशे आज का विशे नहीं है, आज जो मैं आपके सामने लेकर आई हूँ वो भावनाओं का विशे है, प्रेन का विशे है, एक दूसरे पर समर्पन का विशे है और वो क्या है? क्योंकि आज रक्षा बंधन है आज राखी है और राखी का पर्व आप सब जानते हैं भाई और बहनों का अटूट पर्व है, अटूट प्रेम का पर्व है और यह आज के दिन भाईयों की कलाई पर बहने राखी बानती है जिसे रक्षा सूत्र कहा जाता है और भाई बहन को यह वचन देता है कि हर संकट के समय में हम तुम्हारी रक्षा करेंगे और बहने भी इस उमीद में एक गठरी लेकर के यहां अपने घर से चले जाने की दूसरे घर में चले जाने की अपनी पूरी जिन्दगी कार देने की बात करती है उसे बहन से अपने भाई से सिर्फ इतने ही प्रेम की उमीद रहती है कि भाई उसे अच्छटे शमासे कभी उसकी ख़बर ले ले क्या है यह भाई बहन का प्रेम और कहां से इसकी शुरुआत हुई है यह तो मुझे नहीं पता लेकिन बहुत मशूर कहानी हुमायू और रानी करनावती के बारे में आप सब जानते होंगे मैं जब खोज रही थी तो मुझे राजस्थान पत्रिकाम यह कहानी छपी हुई इस हुमायू और करनावती के बारे में मिला और मैंने सूचा कि मैं इसे आपको इसे बता हूं, और इसकी बाद फिर हम अपनी बात करते हैं। तो, ये रक्षामिन धर्शन, भाईभएन के प्रेम की कहानी है, ये तो हम जानते हैं, आप से भी जानते हैं, लेकिन ये उस जमानी की बात है, जब रानी करनावती और हुमायो की बात, आप हुमायो को और उसकी मगल समराज को आप देख लिए, प्रेम, जात, पात और ये सब नहीं देखता है, ना धर्म देखता है, ना कुछ देखता है. बहराल हम पहले कहानी सुनते हैं, कि ये उस जमानी की बात है, जब देख के राजा महराजा बात बात पर युद्ध के लिए तयार हो जाते थे, तब चित्तौर पर बहादुर शाह ने हमला किया, रानी करनावती विद्वत थी और उनके पास इतनी सैने शक्ती नहीं थी, कि वे अपने राजी की रक्षा कर सकें, तब उन्होंने हमायों को राखी भेजी और मदद की प्रार्थना की, राखी वैसे हिंदूों का पर्व है, लेकिन जब संकट में आप होते हैं, आप किसी से भी गुहार लगा लेते हैं, और सही इंसान और सच्चा इंसान, मनुष्य वही होता है, जो संकत में पड़े मनुष्य की रक्षा करें, हमायों ने करनावती की राखी का मान किया, सम्मान किया और फैसला किया, कि वो राखी और करनावती की मदद जरूर करेंगे, अपना प्रण निभाने के लिए हमायों एक विशाल सेना लेकर चित तौर के और चल लेर हो चुकी थे, आठ मार्च 1535 को राणी करनावती ने चितोर की विरंगनाओं के साथ जोहर कर लिया और अगनी में समा गए, बहादुशा ने चितोर पर कबजा जमालिया था, जब यह खबर पहुंची वहां तक हमायों तक तो हमायों उन्हें बहुत दुख हुआ, उन लेकिन भाई-बहन का रिष्टा, अटूट रिष्टा, अटूट प्रेम, ने स्वार्थ प्रेम आज भी बरकरार है हमारे और आपके बीच, यह रिष्टे कभी-कभी जब बिलकुल अर्थ में बदल जाते हैं, जब बिलकुल उसका कमर्शिलाइजेशन हो जाता है, तब उ तरीके से पैसों के तरा जो पे तोला जाता है, क्योंकि जब हम बात करते हैं, तो धागे अब राखी किस तरह से कितनी महंगी होने लगे, कितनी महंगी होनी चाहिए, जैसे आज करोना के समय में अचानक हमने कहीं पढ़ा, कि लोग डायमंड स्टड़ेड मास्क की बात कर मास्क तो लगाना है, लेकिन उसमें जरा हीरे मोती भी जड़े रहें, मतलब हमारे पास, उन लोग कुछ लोग के पास इतने पैसे हैं कि उन्हें इस तरह के फैशनेबल मास्क चाहिए, जान बचाने के साथ साथ कुपसूरती तो औरीजिए, कुपसूरती तो हमें भी चाह है, आप अगर चाहें तो करवा लिजेगा, मैं फेस्बूक पर डिटेल शेयर करने वाली हूँ, जल्द ही, बहरा राखी रक्षावंधन के कमर्शिलाजेशन के हम बात कर रहे हैं, और मार्केट में इस बार तो पता नहीं कहां क्या सजेगा, क्योंकि पुरा मार्केट भाईों को भेजती हैं, और उनके बदले में भाई तरह तरह के उपहार देते हैं, भाईों के उपहार देने की बात कोई नई नहीं है, और भाई अपने प्रेम के बहन के प्रेम का एक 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 उसकी निशानी है, और उसके अपने स्नेह के सुरूप या भेंड देते हैं, ल मेरी तो फूरी चुट्ती बरबाद जो गए जो भी क्या हो गया ऊसके सहेलीों ने पूचा था। मैं भी HOL सुन रही थी क्या होँ काई जी कुछ भी नहीं जी हमने फूरी रक्षबंदन मारब प्रद्व चिला या जी हमने का पर हुआ कि समने पूछा कि पर हुआ क्या हैं जी हमने इत्ते पैसे की तो हमने राखी करी दी फिर भाई कि यहां जाना था तो फिर हमने नहीं साड़ी करी दी फिर उनके पार जाने अब खाली हाथ तो जाएंगे नहीं भाबी के लिए भी लेके जाना था तो पिर बच्चों के लिए भी हमने कुछ ने कुछ जो है वो गिफ्ट लिए फिर मिठाई या ली ये सब करते वरते में जो है जो है जो हमारे जो कुछ नहीं जी तो दो तीन ये आज की बात नहीं मैं तकरीब इन पंदर बीस साल पहले की बात कर रही हूं उससे भी जादे की ब टेक्सी कि जाने में भी टेक्सी कि pien ex better जाने के भी पैसे लगे आने में अब पैसे लगे और वहां पर अब और अब हम ने राखी बांदी टिक्के लगाएं और सब सुन है और उसके वाद भाइने जो हैँ वह घू सतल में कितना रखा पता है थाल में हमारे 51 पै कि मेरत Zusammen वह रुपए गुमांकर करके उसके मोह पर मैं देमारू कि कम अख्तो इतनी तुझे सूच रही है, इतना कंजर्पन तुझे सूच रहा है, कि बैन को देने के लिए तरे पास क्यावन रुपए है, जो बैन ते लिए इतनी हजारों रुपए के लिए तुम्हारे तुम सब के बाएगी लेके आई ऑई है, किसी ने पुझा कि नहीं रहने थीक है ना हो सकता है भाई के पास ना जी ऐसा कुछ नहीं है, हमारे ही तरह जैसे हम खाते पितह आपर हैं है आप में राकी लिए करके भीस तो के बलकु cortar विज चाहे आप उसे जाकर के भाई को बांध करके आए पर है आपके मन के उपर है आपके श्रद्धा के उपर है आपके विश्वास के उपर है हम तो ये मान करके चलते हैं कि भाई और बहन का प्रेम सिर्फ एक राखी के धागे से बन्धा हुआ हो, उसमें कहीं कोई किसी भी तरह का अर्थ ना गुसे, आपके पास कुछ नहीं है, आप एक गुल का टुकड़ा भी खिला सकते हैं, और गुल का टुकड़ा भी खिला करके आप भाई बहन के इस पर्व को मना सकते हैं, हाँ, अब ये है कि भाई बहन के इस रक्षा सूत्र के इसके रूप में क्या परिवर्तर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, मुझे लगता है कि इसके इस रूप में भी परिवर्तर होना चाहिए, सबसे पहले तो ये कि तो बहन की रक्षा करता फिर उसके पास और कोई गाम दंदा नहीं है तो बहन की रक्षा फिर करती फिर और बहन को इतना कमजूर क्यों बनाया जाए कि वो भाई का मुह जो है कि भाई मेरी रक्षा करेगा पर बहन को आप जुड़े सखाईए कराते सिखाईए उसको पढ़ा वदद खुद करने के लिए तयार है और पीछे से आप उसके सपोर में रहिए, आप उसके सहारा बन करके रहिए, ताकि उसे लगे, यह प्रॉपर्टी के बटवारे में भी है, हमारे हिंदु लोग के हिसाब से तो है कि शादुशदा बर्मद घर की बेटियों को भी पैत्रि एक संपत्ती में हिस्सा देते हैं, और बहन जो है अभी भी कि संबंध ना बिगड़े, रिष्टे ना बिगड़े, चलो एक मायका तो है, और मायका तो माबाप के बाद भाई ही तु सहारा है, और भाई ही तो है, और यह सोच करके बहने अपने अपना वो सारा हाथ लेती हैं, और फिर वही एक उस गाने के साथ, कि हम दूर देशनी हो भाईया, गठरिया के ररे आस, कि एक टुकड़ा मिठाई के लिए, एक टोकरी के लिए, एक साड़ी के लिए, एक गठरी के लिए, बस हम सब कुछ हम अपना छोड़ देते हैं, जब पुरा घर छोड़ करके दूसरे कर चले गए, तो बाकी चीजों का क्या, तो भाई बहन का यह प्रेम है, भाई बहन का यह त्याग है, आपके पास सेगणों कहानिया होंगी, जिसमें भाई ने बहन के लिए त्याग किया, आपके पास हजारों कहानिया होंगी, जिसमें बहन ने बहन के लिए ऐसे कई कहानिया होंगे कि जहां भाई और भेहन दोनों एक साथ मिल करके और उन्होंने कई-कई तरह के प्रतिमान रहे हैं हमने भी प्रतिमान गड़ा है हमारा एक छुटा सा प्यारा सा भाई है श्रीराम डालचन फिल्मेकर है बहुत बड़ा फिल्मेकर है और अभी उसकी एक फिल्म आई है प्रिंग दाय स्प्रिंग थंडर और जिसके रिलीज के चकर में वह यहां से वहां तक अभी घूम रहा है लिए उसकी जो नेशनल अवार्ड विनिंग फिल्म है दे लॉस्ट बहरूपिया और जिस पर उसे नेशनल अवार्ड मिला था बहुत प्यारा इंसान है बहुत प्यारा बच्चा है वो एक दिन उसकी आया हमने ऐसी फेस्बुक पर लिख दिया था कि मेरे पास तो कोई मेरे करना भाई है नहीं आज पास कि हम किसी को राखी बांदे तो वो आया दो दौरता दौरता कहा कि दीदी आज आप राखी नहीं बांदेगी आज मैं आपको राखी बांदूगा और फिर उसने मेरी कलाई में राखी बांदी और फिर मैंने उसे नेग दिया और इतना मतब एक हमने पुरा का पुरा उदारन हमने चेंज कर दिया एक रवायत हमने बद चेंज कर दी कि बहन ही राखी क्यों बांदे भाई कि वह भाई क्यों न बांदे राकी बहन को तुम्हें राज श्री राम डालतन ने मुझे राखी तीन साल पहले राकी बांदी थी और यह हमें आज भी बड़ा सुखद लगता है तो जिलिए राखी के इन तमाम तरह की शुकावनाओं के साथ और प्रेम और मुहबबत के साथ के हमारा और आपका यह प्रेम बना रहे सभी भाईयों को हमारे दुनिया के तमाम भाईयों को मेरा प्यार भरा नमस्कार और हमारे इस मंच के मादम से बोले विभा के मादम से आप सब मेरी तरफ से मुहबबत के धागे से बने रहें, नमस्कार, प्रेनाम फिर कल मिलेंगे, कल हम फिर राखी के उपर ही एक और एपिसोड करेंगे, आप जरूर रहिएगा, लेकिन तब तक अगर अभी तक आपने हमारा चैनल नहीं आग सब्सक्राइब किया है, तो चैनल सब्सक्राइब कर ल हमें हमेशा की तरह आपका और आपके प्रेम का इंतजार रहेगा, नमस्कार, शबकार, धन्यवाद, और अपना ख्यार रखियेगा, क्योंकि आप हैं, तो हम है